दोस्तों आज का वीडियो बड़ ही खास होने वाला है क्योंकि आज हम Jio Air Fiber के 30 MBPS प्लान का विविव करने जा रहे हैं। आज हम इस प्लान के इंटरनेट स्पीड की टेस्टिंग करेंगे, cover चेक करेंगे इंडॉर में, outdoor में, downloading स्पीड चेक करेंगे, Wi-Fi पे कितना मिलता है, LAN पे कितना मिलता है, big size files को download करने में कितना टाइम लगता है, क्या क्या हमें प्रॉब्लम्स आती है Downloading में, वीडियोज प् है और अगर होसके तो पलीस चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा तो जादे ना करते हैं दोस्तों जल्दी से शुरू करते हैं इस वीडियो को तो सबसे पहले तो दोस्तों जान लेते हैं इससे जादा खर्च नहीं होता है अगर आपकी हैवी यूजिस है तब भी आपका 1000 GB के लगबग खर्च नहीं होगा तो डेटा बिल्कुल स्वीशन मिलता है इसके लावर 12 OTD एपस मिलती है जिसमें 4-5 मेजर एपस आपको मिल जाती है और साथ में आपको लगबग 15,000 की कीमत का एक और यूनिट एक इंडोर यूनिट और एक जियो सेटप बॉक्स मिलता है जिसका आपको कोई भी चार्ज नहीं देना पड़ता है कोई आपको स्कूर्टी नहीं देनी है कोई आपको इस्टालेशन चौर्ज नहीं पेक करना है सिरफ आपको जो अभी प्लान चर रहा है 2222 रुपे पेक करने है और आपका जियो कनेक्शन घर पे लग जाएगा अगर आप Live TV चैनल देखना चाहते है तो जियो टीवी प्लस अप की हल्प से आप Gio Setup Box में देख सकते हैं और चाहे तो अपने किसी दूसरे Android TV में भी आप Gio TV प्लस अप को इंस्टाल करके Live चैनल देख सकते हैं क्योंकि ये अप आपकी दो Android TV में चल जाती है इसके साथ जो दूसरी OTT Apps मिलती है वो आपके Jio Setup Box में भी चलेंगी, आपके दूसरे Android TV में भी चलेंगी, आपके Mobile में भी चलेंगी, आपके Laptop में भी चलेंगी तो इस तरह करके आप 2-3 जगा OTT Apps को देख सकते हैं अब दोस्तों सबसे पहले 30 Mbps के गिनित को भी समझ लेते हैं 30 Mbps यानि के 30 Mbps और 1 Byte में 8 Bits होती है इसका मतलब जब भी आप Internet से कोई Heavy File या फिर कोई भी File डाउनलोड करेंगे तो आपको जो Maximum Speed मिलेगी Downloading की वो मिलेगी 3.75 Mbps पर सेकंड तो अगर आपका 100 Mbps का प्लान होता तो आपको Speed मिलती Maximum 12.5 Mbps तो इसका मतलब यह है दोस्तों कि आपको 3.75 Mbps से ज़्यादा Speed नहीं मिलने वाली है अगर आपको Heavy Work करते हैं अगर आपको Heavy Files डाउनलोड करनी पड़ती है तो मैं recommend करूँगा कि आप 100 Mbps का प्लान ही ले क्योंकि इसमें आपको 3.75 Mbps Maximum है लेकिन आपको Maximum Time पर मैंने देखा है 2 या 3 Mbps की Speed ही मिलती है इससे जानक Speed नहीं मिलती है तो दोस्तो यह ना हमारा Jio का Indoor Router जो की Outdoor Unit से Connected है और अभी Fully Working है तो दोस्तो अभी मैं आ गया हूँ छत पर और यहां पर आप देख सकते हैं जो हमारा Jio Air Fiber का Outdoor Unit लगा हुआ है तो यहां पर हम Speed Test करते हैं तो अभी आप देख सकते हैं मैं यहां पर 29 Mbps की Speed मिल रही है तो अभी मैं First Floor पर हूँ और अब हम चलते हैं नीचे Ground Floor पर और चेक करते हैं कि वहां पर हमें क्या Speed मिलती है तो दोस्तो अभी मैं जो मेरा Router लगा हुआ है Indoor Unit उससे लगवख 15-20 मिटर की दूरी पर हूँ और यहां पर जो मुझे Speed मिल रही है वो 30 Mbps की मिल रही है अब हम थोड़ा और आगे जाकर चेक कर लेते हैं तो दोस्तो अभी मैं लगवख 50-55 मिटर दूर आ गया हूँ Router से जहापर मेरा Router लगा हुआ है और यहां पर जो मुझे Speed मिल रही है Downloading की वो 4.8 Mbps की मिल रही है तो मैं एक बर फिर से Retry करता हूँ तो यहां पर Retry करने के बाद मुझे 10 Mbps की Speed फिर से मिली है तो अभी आप दोस्तो आप देख सकते हैं कि मुझे को छत पर भी अच्छी Speed मिली है और जब मैं 15-20 मिटर की दूरी पे था अपने Router से तब भी मुझे को अच्छी Speed मिल रही थी लेकिन 50 मिटर दूर जाने के बाद जो Speed है वो 5-10 Mbps की बीच मिल रही थी तो ये अच्छी बात है दोस्तों कि 50 मिटर एक अच्छी दूरी होती है वहाँ तक अगर हमें फिर भी 10 Mbps तकी Speed मिल रही है तो एक अच्छी बात है तो अभी दोस्तों हमें यहाँ पे Downloading Speed भी चेक कर लेते हैं तो अभी हम चेक करते हैं कि जो यह Speed है यह Maintain रहती है या फिर यह Speed बात में कम हो जाती है तो दोस्तों जिस Problem के बारे में मैंने पहले भी बताया था वो मुझे अब फिर Face करने को मिल रही है जो Speed पहले 3.2 Mbps की चल रही थी वो अब लगबग 400 KV के आसपास ही रहे गी है और यह और भी कम होने बाली है और अभी जो Data Download हुआ है वो सरफ 334 Mbps ही Download हुआ है तो अब सोचिए कि अगर मिझे को 10 GB पूरा Download करना पड़ा तो यहाँ पर मुझे को 6-7 घंटे का टाइम दिया जा रहा है Downloading के लिए जबकि मेरा 30 Mbps का प्लान है और जो Maximum Speed रहनी चाहिए वो 3.75 तक रहनी चाहिए और यह मैं किसी Website से Download नहीं कर रहा हूँ यह Google Drive से ही Download कर रहा हूँ तो Downloading Speed का भी कोई Issue नहीं रहना चाहिए तो यह तो जो मेरी Downloading चर रही थी यह Wi-Fi से चर रही थी अब मैं एक बार इसमे Land Connection करके देखता हूँ कि क्या Land Connection पे भी हमें यह सेम प्रोलमाती है Downloading में तो दोस्तों यहाँ पे मैंने Land Cable Connect कर दी है अपने Laptop के साथ और अब मैं Downloading Speed आपको चेक करवा देता हूँ तो दोस्तों अब देख सकते हैं कि जो पहले 400-400 Kbps के Speed हमें Wi-Fi पर मिल रही थी वो Land Cable लगाने के बाद फिर से 3.2-3.3 Mbps के में मिलनी स्टार्ट होच की है और जो पहले 6-7 घंटे का टाइम हमें देख रहा था Downloading के लिए वो अब 49-50 मिनट्स का यहाँ पर रह चुका है तो इसका मतलब है कि Land Cable में तुबारा से अच्छी Speed मिली स्टार्ट होच की है लेकिन देखते हैं कि किती दिर तक स्पीड मिलती है हो सकता है यह फिर से कम हो जाए तो दोस्तों यहाँ पर लगबग हमारा 1GB data डाउनलोड होच का है और Speed अभी भी 3.1, 3.2 Mbps की बनी हुई है तो इसका मतलब यह साफ है दोस्तों कि अगर आप Land Cable से है भी फाइल को डाउनलोड करेंगे तो वो आपकी जल्दी डाउनलोड हो जाएगी अगर आप Wi-Fi से डाउनलोड करेंगे तो वो जल्दी ही अपके 300-400 Kbps की Speed ही रह जाएगी और सेम दोस्तों इसी तरह uploading speed भी Wi-Fi पे थोड़ी देर बाद कम हो जाती है तो आपको अगर कोई भी फाइल डाउनलोड करनी है या अपलोड करनी है तो आपको Land Cable लगाना पड़ेगा अपने computer में तो यहाँ पर दोस्तों अब मैं आपको एक बार Geo TV Plus एप को भी चला के दिखा देता हूँ कि यहाँ पर हमें जो viewing experience है वो कैसा मिलता है तो भी आप दे सकते हैं यहाँ पे हमारा Colors HD चैनल है वो लगबग Full HD क्वालिटी के अंदर यहाँ पे प्ले हो रखा है किसी भी इतना का lag यहाँ पे चैनल को प्ले होने में नहीं हो रहा है क्वालिटी भी यहाँ पे जवरदस्त आ रही है और अगर हम किसी दूसरे चैनल को यहाँ से जाके प्ले करते हैं तो वो भी instantly प्ले हो जाता है तो चैनल स्विचिंग में भी यहाँ पे कम ही टाइम लगता है प्शरते कि आपको किसी एप के अंदर चैनल जाकर देखना ना पड़े जैसे कि G5 एप में या फिर होट स्टार में तो दोस्तों हम यहाँ पर एक बार YouTube को भी चला के देख लेते हैं तो अभी जो हमारा content play हो रहा है वो 720p 60fps में हो रहा है अभी हम इसकी quality को यहाँ से maximum पे set कर देते हैं तो लेज़े दोस्तों यहाँ पर आप जो quality है वो maximum 4K पे set कर दी गई है और आप यहाँ पर quality चेक कर सकते हैं कि 4K content के हमें बहुत ही बढ़िया मिल रही है किसी बितना का lag हमें यहाँ पे 4K वीडियो चलाने में नहीं मिल रहा है बिल्कुल स्मूथ यहाँ पे वीडियो प्ले हो रहा है तो यहाँ पर दोस्तों हम उकला की official app से भी वीडियो टेस्टिंग करके देख लेते हैं आप कितनी quality तक का वीडियो इस वाइफा इंटरनेट के जरीए प्ले कर सकते हैं तो यहाँ पर जो हमारी टेस्टिंग है वो स्टार्ट होच की है आप देख सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं कि a maximum resolution of 2160P यानि कि 4K वीडियो आप इससे प्ले कर सकते हैं किसे भी large phone पे, large tablet पे, large laptop पे और TV पे तो दोस्तों इस वीडियो में हमने 30 Mbps प्लान के बारे में detail से जान लिया है हमने इसके speed की indoor testing कर ली है, outdoor testing कर ली है, downloading speed की testing कर ली है Wi-Fi पे कितनी speed मिलती है, LAN पे कितनी speed मिलती है, YouTube पे 4K content चला के देख लिया है Jio TV Plus में हमने इसको चला के देख लिया है, लगबग सभी तरह की testing हम इसकी कर चुके है अब जो कुछ major problems मुझे इसमें नजर आई है, वो मैं आपको उपताने वाला हूँ अगर आपके लिए वो problems matter नहीं करती है, तो आप इस connection के लिए जा सकते है तो जो सबसे पहली problem मुझे इस connection में लगी, वो है कि हमें इसमें कोई middle का plan नहीं मिलता है या तो हमें 30 Mbps का plan मिलता है, या फिर सीधा direct 100 Mbps का ही plan मिलता है बीच में कम से कम 50 Mbps या फिर 60 Mbps का plan होना चाहिए था, चाहे आप price 100 या फिर 150 रुपीज एक्स्टा ले लेते दूसरी plan दोस्तों इसमें हमें केवल internet का plan नहीं मिलता है, हमें OTT plans भी साथ में लेने ही पड़ते है फिर पिर चाहे आपकी जुरूरत हो, OTT apps को देखने की या फिर ना हो, आपको 599 minimum पेक करने पड़ेंगे जैसे Jio Fiber में केवल हम 399 का plan लेके internet यूज कर सकते हैं, वैसे भी इसमें कम से कम 399 का plan होना चाहिए था, जिसमें हम केवल 30 Mbps तक का internet यूज कर सकते तीसरा दोस्तों, यहाँ पर हमें एक regular speed नहीं मिलती है, जैसे कि यह जो हमारा Jio Air Fiber का connection है, यह 5G से चलता है, तो जैसे जैसे आपकी area में signal होंगे, वैसे वैसे ही आपको speed मिलेगी और कई बार जो अगर कोई tower down हो जाता है, तो आपकी Jio Air Fiber की speed है, वो भी down हो जाती है और चौती जो problem मुझे लगया दोस्तों, हो सकता है वो आपकी ना हो, कि यह space consuming है, यानि कि जो इसका router है, वो भी size में काफी बढ़ा है, और router के साथ जो हमें एक अलग से adapter मिलता है, वो भी काफी बढ़ा है, तो जहाँ पर भी आप लगाएंगे, वहाँ पर आपको तारें devices ही हो जाएंगे, इसलिए इसको आपको चिपो कर ही लगाना पड़ता है, जैसे कि मैंने इसको अपने monitor के back side में ही लगा रखा है, और पाच फी problem दोस्तों हमें इसमें direct fixed phone connect करने का port नहीं मिलता है, जैसे कि हम geo fiber लगवाते हैं, airtel का extreme fiber लगवाते हैं, या bsml fiber लगवाते हैं, तो उसमें dedicated port होता है, जिसमें हम अपना fixed landline connect करके free calling कर सकते हैं, लेकिन इसमें हमें direct port नहीं मिलता है, landline या fixed phone को connect करने के लिए, हाँ आप इससे free में calling कर सकते हैं, आपको एक fixed landline number मिलता है, लेकिन दोस्तों उसका फैदा क्या है, क्योंकि उसको use करने के लिए आपको अपने android या फिर iphone में geo join app को install करना पड़ेगा, तो अगर हमें phone से ही calling करनी है, तो फिर हम उस fixed landline number का फैदा क्या हुआ, क्योंकि हमारे phones में तो पहले से ही unlimited calling होती है, और छटी problem दोस्तों मैं आपको दिखा भी चुका हूँ, downloading की, कि wifi पे आपको 300, 400, 500 MB के बाद जो speed है, व load करनी है, तो भी आपको speed कम मिलेगी, तो यह थी दोस्तों कुछ problems जो मैंने face की है, अगर आपके लिए problems कुछ ज्यादा बड़ी नहीं है, तो आप इस geo air fiber connection के साथ जा सकते हैं, आपका क्या कहना है, इस connection के बारे में मुझे नीचे comment करके जुरूर बताईएगा, अगर आप कोई और भी स्वाल रह गया है, इंटरनेट से related या फिर जियो air fiber से related, तो आप मुझे नीचे comment में पूस सकते हैं, तो hopefully दोस्तों आपको इस वीडियो में दीगी जानकर इपसंद आएगर आपको वीडियो पसंद आएगर आपको वीडियो पसंद आएद पलीजिए, इसको like देमात्राम.